हेलो दोस्तों दोस्तों मैं डॉक्टर सुनील तंवर, एक आम चिकित्सक, एक ईएनटी सर्जन। दोस्तों आज हम जानेंगे, अगर आप सारे जो लोग हैं अभी मीडिया में, टीवी में, हर जगह जो देखा जा रहा है कि क्या है ये RTH. दोस्तों क्यों इस RTH पे इतनी सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। दोस्तों रोज़ बहुत सारे पेशेंट्स का लॉस हो रहा है, बहुत सारा जो है वो रेवेन्यू लॉस हो रहा है और जो एक आदमी जो जिसकी जान जो बच सकती है वो नहीं बच पा रहा है। सो दोस्तों आज हम जानेंगे क्या है ये जो वीडियो है, ये जो बातचीत है, ये मेरी उस जनता के लिए है जो लोग अभी इस जो ये RTH जो राइट टू हेल्थ बिल है उसके बारे में ये नहीं जान पा रहे हैं कि क्यों ये जो डॉक्टर लोग हैं, ये जो इतने सारे जो डॉक्टर हैं जिनके पास समय नहीं होता, वो लोग क्यों सड़कों पे उतरे आ रही हैं और क्यों लोग जो है वो लाठी चार्ज और वाटर कैनन उन पे गवर्नमेंट कर रही है। दोस्तों अगर आदमी की बात करते हैं, एक इंसान, एक इंसान को एक जीने का एक अधिकार होता है। अगर आप एक दुकानदार की हम बात करते हैं दोस्तों, उस दुकानदार को आपको अगर आपके घर पे चीनी ख़त्म हो गई है और आप बोलते हो इमरजेंसी है, रात को दो बजे खोल के दुकान जो है उसको चीनी देना, क्या ये सही है? दोस्तों एक नरेगा के मजदूर को भी रात को दो बजे जगह के ये नहीं बोल सकते कि तेरे को ये काम करना है। दोस्तों एक ऑटो चालक को आप ये नहीं कह सकते कि चलो एक इमरजेंसी है तुम्हें अभी चलना पड़ेगा। दोस्तों यही RTH है। इस RTH में बहुत सारी विसंगतियां हैं जिनके कारण ये जो चिकित्सक वर्ग है, जो सारे डॉक्टर्स हैं आज जो है रोड पे हैं, जिनकी हम बात करेंगे। नंबर वन दोस्तों RTH में अधिकारों का हनन है। कैसे है? एक को अधिकार दिया, दूसरे का अधिकार छीना। दोस्तों एक आदमी को अधिकार दिया है राइट टू हेल्थ, यानी तुम्हें इलाज लेने का अधिकार है, तो क्या जो इलाज दे रहा है उसका कोई अधिकार नहीं है? वो आम नागरिक नहीं है? उसके अपना कोई अधिकार नहीं है? उसको रात को कोई भी दो बजे आके बाध्य कर सकता है, चाहे उसकी तबीयत खराब हो, चाहे उसकी लूज मोशन हो, चाहे वो परेशान है, उसको रात को दो बजे भीड़ आके ये बोल सकती है कि तेरे को इलाज करना पड़ेगा। क्या उसका अधिकार नहीं है? दोस्तों इस RTH में एक डॉक्टर के अधिकारों का हनन है। ट्रीटमेंट सारा अच्छे से हो रहा था, सब कुछ सही भाई बड़े अच्छे से सारी चीज़ें चल रही थी। तो ये जो विसंगति है कि किसी पे आप ज़बरदस्ती किसी के दूसरे के अधिकार को थोपना।
नंबर दो, दोस्तों आज मुझे साइकिल चलाना है, मुझे साइकिल चलाना आता है बस, लेकिन सरकार कहती है जब इमरजेंसी आए तो तुम्हें बस चलानी ही पड़ेगी। दोस्तों यही RTH है, क्या ये सही है? दोस्तों RTH में अगर किसी पेशेंट को गायनिंग की इमरजेंसी हो गई, आप बात को समझना, गायनिंग की भी वो भी इमरजेंसी डिलीवरी की, बगल में आंख का डॉक्टर है, उसको देखना पड़ेगा। क्या होगा? उसको देखना पड़ेगा, उसको देखना पड़ेगा, उसको सेटल करना पड़ेगा और फिर उसको दूसरे डॉक्टर के पास भेजना पड़ेगा। दोस्तों ये जो सरकार है जिन्होंने बिल बनाया, दोस्तों उनको ये नहीं समझ में आता जिस आदमी को साइकिल नहीं चलाना वो बस कैसे चलाएगा, और अगर उसकी बस की स्टेयरिंग पकड़ाओगे तो क्या होगा, वो नुकसान होगा। दोस्तों हर मरीज का इलाज का एक गोल्डन पीरियड होता है। मैं आपको बता दूं, गोल्डन पीरियड मीन्स आज क्या होता है, अगर कोई पेशेंट जिसको हार्ट अटैक है, गायनी की इमरजेंसी है, वो किसी चिकित्सक के पास जाता है और वो उसको तुरंत भांप के उसको तुरंत उसको बता देता है कि आप फला डॉक्टर के पास चले जाओ, वहाँ उसका इलाज हो जाएगा, क्योंकि वो उस चीज़ का स्पेशलिस्ट है और वो जो गोल्डन पीरियड जो उसका जो टाइम था वो बच जाता है और वो पेशेंट की जान बच जाती है। दोस्तों आप इंडिया में आप पब्लिक जनता आप जानते हैं कि उस गोल्डन पीरियड का वो टाइम उसका अननेसेसरी खराब हो रहा है। एक आंख का चिकित्सक गायनी की इमरजेंसी कैसे दोस्तों देख सकता है? तो दोस्तों ये जो विसंगति है ये इस RTH Bill में है। तीसरा दोस्तों, भारत देश के अंदर देश आज़ाद हो चुका, हर आदमी को, एक आतंकवादी को भी एक अधिकार है कि वो भी अपना केस दायर कर सकता है अपने बचाव पक्ष का हक जानने के लिए। एक रेपिस्ट है उसका भी केस चलता है, लेकिन RTH में सरकार ने जो बिल पास किया, जो कंप्लेंट कर दी, जो उसके प्राधिकरण ने फैसला दे दिया, उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते। क्या ये सही है दोस्तों? यही RTH है। चौथा दोस्तों, सरकार RTH के अनुसार आप ये मानो, अगर कोई आदमी भूखा है, बात समझना, अगर कोई आदमी भूखा है तो वो ताज होटल में भी जाके नाश्ता कर सकता है, क्योंकि उसको राइट टू फूड है। दोस्तों ये क्या सही है? यही RTH है। दोस्तों इमरजेंसी केयर, आज समाज में अलग-अलग वर्ग बने हुए हैं, अलग-अलग टाइप के हॉस्पिटल हैं, छोटे हॉस्पिटल होता है, बड़ा हॉस्पिटल होता है, कॉरपोरेट हॉस्पिटल होता है, मेडिकल कॉलेज होता है, सबकी अपनी जो है वो, अ, अपना जो सिस्टम होता है, इलाज लेने का सिस्टम होता है। जो गरीब तबके का आदमी है, सरकारी योजनाएं हैं, वो सरकार के हॉस्पिटल में इलाज लेता है, उसको वहाँ पे इलाज होता है। लेकिन जो इंसान जो बिजनेस क्लास में सफ़र कर रहा है, जो जो इंसान एक जो अच्छा टैक्स दे रहा है गवर्नमेंट को, जो प्रोडक्टिविटी करता है, दोस्तों वो इंसान अच्छे इलाज का हकदार है। अब उसको अच्छा इलाज कहाँ से मिलेगा? आज दोस्तों हम बॉम्बे क्यों जाते हैं, लोग अमेरिका क्यों जाते हैं? क्योंकि वहाँ अच्छा इलाज मिलता है। अच्छा इलाज मिलता है, उसका अच्छा खर्चा भी होता है, उसका अच्छा चार्ज भी होता है, बट आप उसको बाध्य नहीं कर सकते। इसलिए क्या है, जब ये जो सिस्टम जब इम्पोज कर दिया जाएगा कि जो है हर चीज़ जो है वो आपको इमरजेंसी और हर चीज़ आपको देखना ही ज़रूरी है, तो दोस्तों इलाज की क्वालिटी डाउन होगी। दोस्तों अगर हम गवर्नमेंट की स्कीम की बात करते हैं, आठ रुपये में पौष्टिक आहार मिल रहा है। दोस्तों आठ रुपये में जब पौष्टिक आहार मिल रहा है तो क्यों सारे लोग संडे को या जो बाहर जाके खाना वहाँ क्यों नहीं खाते? क्यों इन रेस्टोरेंट पे जब हम हॉलीडेज़ में जाते हैं वहाँ पे क्यों इन रेस्टोरेंट में लाइन लगी है? अरे आठ रुपये में पौष्टिक आहार मिल रहा है। दूसरा बात करते हैं मुफ्त दवाइयाँ। दोस्तों हम मैं 94 बैच से एसएमएस मेडिकल कॉलेज से पढ़ाई की है। एक एसएमएस मेडिकल कॉलेज सवाई मानसिंह हॉस्पिटल एक बहुत प्रतिष्ठित एक हॉस्पिटल है जहाँ पे बहुत अच्छा इलाज होता है। कुछ समय के टाइम के बाद जब धीरे धीरे गवर्नमेंट ने ये स्कीम इम्पोज करना चालू किया, वहाँ ट्रीटमेंट जो है लेवल धीरे धीरे डाउन हो गया। बहुत अच्छे चिकित्सक थे, बहुत अच्छे जो है इलाज होता था, लेकिन आज वहाँ पे क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट ने मुफ्त में योजना चालू कर दिया। दोस्तों गवर्नमेंट ने पास किया मुफ्त बिजली, क्या हुआ? आज कोई जब चीज़ हमारे को मुफ्त मिलती है दोस्तों उसका वैल्यू नहीं होता। आज को आपको 2000 यूनिट बिजली फ्री मिल रही है, आपके घर में चल रही है, चल रही तो उसको क्या मतलब है, बट वो बिजली फ्री तो नहीं बनती। वो पैसा कहाँ से आ रहा है? वो आ रहा है जो समाज का एक जो जो प्रतिष्ठित वर्ग है, जो जो डॉक्टर हैं, जो इंजीनियर हैं, जो जो टैक्स दे रहे हैं, जो लोग जीएसटी दे रहे हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो व्यापारी हैं, तो दोस्तों वो अच्छे इलाज के हकदार हैं और उनको अच्छे इलाज देने के लिए हमें अच्छे हॉस्पिटल्स की, अच्छे संस्थान की, अच्छे मशीनरी की ज़रूरत होती है। गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती कि जो है वो आपको जो है उसमें जो हर चीज़ जो है वो आपको फ्री देखना है या आपको इमरजेंसी जो है वो देखना ही पड़ेगा, किसी के अधिकारों का हनन नहीं कर सकती। क्योंकि दोस्तों अगर ये बिल लागू होता है तो उससे हमारे को क्या-क्या नुकसान हो सकता है। नुकसान फर्स्ट, ये जो अच्छे डॉक्टर्स हैं, जब ऐसा जब नियम कानून होगा तो अच्छे जो डॉक्टर हैं वो क्या होगा, पलायन होगा। वो हमारे स्टेट से दूसरे स्टेट में चले जाएंगे, वो देश छोड़ के चले जाते हैं। आज हम विदेशों में हमारे बहुत अच्छे जो नामी गिरामी जो डॉक्टर हैं, जो इंडिया के, जो विदेशों में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि वहाँ पे ऐसा नहीं है। आप अमेरिका में बात करो दोस्तों, दूसरी जगह में बात करो, आप एक डॉक्टर को आप फ़ोन नहीं कर सकते आप, तो यहाँ पे तो आप उसको गर्दन पकड़ के आपको बोलना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। उससे क्या होगा, जो अच्छा हमारा जो ट्रीटमेंट जो जो डिजर्व कर रहे हैं जो लोग, दोस्तों उनको भी परेशान पड़ना पड़ेगा। जो सरकार को टैक्स दे रहे हैं, जो डिजर्व कर रहे हैं अच्छा ट्रीटमेंट, उनको भी ट्रीटमेंट नहीं मिल पाएगा। तीसरा, इससे क्या नुकसान होगा दोस्तों, मोर्टेलिटी बढ़ेगी। जो गोल्डन पीरियड है जो मरीज का, वो क्या है, इधर उधर भटकने में निकल जाएगा। जहां उसको राइट जगह उसको जाना चाहिए वहां समय पे मरीज नहीं पहुंच पाएगा और उसका गोल्डन पीरियड खराब होने से जो है इलाज की जटिलता और ख़राब होगी। दोस्तों, मरीज और डॉक्टर के बीच में एक रिलेशन होता है। मरीज कहता है डॉक्टर साहब आप भगवान हो। इस रिलेशन को इस वोट बैंक की नीति ने खराब कर दिया, ये और ख़राब होंगे। क्यों? आए दिन जो है जब पेशेंट जो है वो इमोशनल होता है, जब उसको गोल्डन पीरियड उसका ख़त्म हो जाएगा, जब उसके मरीज़ की डेथ हो जाएगी, तो क्या होगा, दंगे फसाद होंगे। और उन दंगे फसाद से जो हमारा पुलिस और जो प्रशासन है उन भाई लोगों पे और भार बढ़ेगा, जो अननेसेसरी का भार जो किसने किया, सरकार ने क्रिएट किया। सो दोस्तों, ये जो RTH Bill है इसमें इतनी सारी विसंगतियां हैं जिनके कारण ये जो पूरा चिकित्सक समुदाय है जो आज एकजुट होकर जो सड़कों पे आ रहा है, जो उनको भी बहुत दुख है। जब हमारी JMA में हम मीटिंग करते हैं तो हम हमें खुद को दुख है कि मरीजों की जान जा रही है, लेकिन ये सरकार अपनी वोट बैंक और वोट नीति के कारण जो है इस बिल को लाया गया है। अरे मैं जो है आप सबके माध्यम से इस सरकार को ये कहना चाहूँगा, अगर लाना ही है, आपको बिल लाना है तो दोस्तों सबसे पहले तो ऐसा बिल लेके आओ जिस बिल में ये लिखा हो, जिस बिल में ये पास हो कि कम से कम ग्रेजुएशन या डिग्रीधारी जो लोग हैं वही जो है वो इलेक्शन लड़ सके। ऐसा बिल कभी लाए आप? नहीं। लाना है तो ऐसा बिल लाओ जो पढ़े लिखे एम एल एज हैं, जो पढ़े लिखे नेता हैं, उनको और दबा दिया जाता है। बिल लाना है दोस्तों, मिलावट जो होती है उसके अगेंस्ट में बिल लाओ। कितने मिलावट अपने यहाँ पे जो है पकड़े जाते हैं उसके अगेंस्ट में कोई एक्शन नहीं होता। जो झोला छाप डॉक्टर्स हैं उनके अगेंस्ट में आओ। जो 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 पेशेंट का जो है वो गोल्डन पीरियड ख़त्म हो जाता है उसको सही दवा नहीं देते, जो नकली दवाई हैं उनके अगेंस्ट में बिल लाना चाहिए। गवर्नमेंट को अपना सिस्टम इंफ्रास्ट्रक्चर इम्प्रूव करना चाहिए। जो आज सरकारी हॉस्पिटल्स में जो है डॉक्टर हैं वो भी बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, लेकिन गवर्नमेंट की पॉलिसी के कारण उनके हाथ बांध रखे हैं। उनको जो है मुफ्त दवाई, मुफ्त इलाज करके वहाँ पे इतना बर्डन हो रखा है। जो पीएससी हैं, जो सीएससी हैं, वहाँ पे जो है ट्रीटमेंट और संसाधन जो है उन डॉक्टर्स को नहीं मिल पाते।
सो, दोस्तों ये है RTH, जिसके कारण जो है वो हमारे सारे जो डॉक्टर्स हैं जो स्ट्राइक पे हैं, हड़ताल पे हैं और जो सड़कों पे हैं, सरकार उन पे लाठीचार्ज कर रही है, वाटर कैनन की बौछार कर रही है, रेदर देन उस बिल को समझ। ये दिन, ये दिन क्यों आया? ये दिन आया दोस्तों सरकार के बिना सोचे समझे इस बिल को पास करने के कारण, और अभी भी सरकार इसको नहीं समझ रही है। सो दोस्तों I hope that ये जो RTH का जो बिल है, जिसमें क्या समस्याएं हैं, जिसके कारण जो है वो जो आज चिकित्सक वर्ग, संपूर्ण चिकित्सक वर्ग सड़क पे है, वो आपको समझने में आसानी होगी। एंड ये जो इन्फॉर्मेशन है आप अपने कलीग्स को, आप अपने समाज में और सारे लोगों को आप समझाने में मदद मिलेगी। Thank you.